ऐसी कृपा करो जग जननी जीवन गाय त्रीमया हो सद चिंतन सद भाव जगे सत कर्मों की जग में जया हो ऐसी कृपा करो जग जननी जीवन गाय त्रीमया हो हेलो स्टुडेंट्स वेलकम टूदर प्रगती कोचिंग सेंटर ओंकार वाटिका कालोनी पड्रोना आएए आज एससी और बैंक से रिलेटेड एक क्वेस्चन को यहाँ पे साल्व करते हैं यह क्वेस्चन जो है बैंक में भी दिया हुआ है और एससी में भी दिया हुआ है इससे पहले मैं आपको बता दूँ कि हमारे वहां सीवी एससी और आएसी एससी बोर्ट से पढ़ने वाले च्छात्रों को यू केजी से लेकर क्लास यर तक सभी सब्जेक्ट की कोचिंग दी जाती है और क्लास नाइन्थ और टेंथ मैथामेटिक्स और इंग्लिश ग्रामर के लिए आप कॉंटेक्ट कर सकते हैं हमारा कॉंटेक्ट नंबर है 7985205699 इस पे कॉंटेक्ट करके आप डिटेल्स ले सकते हैं और हमारे वहां इंटरेंस एक्जामीनेशन और कंपर्टिटिव एक्जामीनेशन की भी तैयारी करवाई जाती है इंटरेंस एक्जामीनेशन में और है इंग्लिश मेत्ट बृजिनि के एट सकते हैं इन सबकी फूल तैयारी हमारे वहां करवाई जाती है और बहुती कम समय में आप पो कॉंटेक्ट कर सकते हैं तो आए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं एक चीज़ मैं और बताना चाहूंगा कि हमारे वहां होस्टल फैसिलिटी भी अवैलेबल है होस्टल में उन्हीं बच्चों को रखा जाता है जो इंटरेंस इग्जॉमिने इस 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 सर्कल यह सर्कल है सर्कल का सर्कमफेंस सर्कल का सर्कमफेंस है सर्कमफेंस जैसे माली यहां यहां से कोई व्यक्ती यह सर्कल पर चलते हुए और फिर सेम पॉइंट पे यहां से चला सेम पॉइंट पर यह पहुँच जाता है तो यह सर्कमफेंस हो गया यह जितन का सार्खूंफर्इंस and and the end the perimeter of a rectangle. यह यह दिस is rectangle rectangle का sum in दोनों का sum कह रहा हैं. दोनों का sum 132 दिया हुआ है. तो यहां पे formula आपको पता होना ची यह जदि formula नहीं पता है तो आप question को solve नहीं कर सकते हैं इसलिए फार्मूला पता होना नीतान तावश्यक है आईए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं तो सबसे पहले सर्कुंफ्रेंस पार्मूफिए ओनी टाम कोईश्यक वेल। सर्कुंफ्रेंस आए स क्वेश्चम परी कि घूता है। अब यह तो यहां पर यह आपका circumference of a circle circle का circumference formula होता है यहां पर यहां से तो अभी हमको length और breath यहां पर देखना है the area of a rectangle यह rectangle का area 112 square centimeter यहां पर दिया हुआ है area of rectangle is given here 112 square centimeter and breath is given here 188 centimeter तो यहां पर area area of rectangle area of area of the rectangle equal to area of rectangle length into breath formula होता है अब यहां पर area of rectangle यहां पर दिया हुआ है 112 square centimeter 112 length नहीं दिया है और यहां पर breath दिया हुआ है breath 8 centimeter into 8 centimeter अब 8 को equal के left side में लाएंगे तो length equal to हो जाएगा one hundred twelve यह divide में convert हो जाएगा 8 वंजा 8 14 तो length हो गया 14 centimeter अब इसके बाद से इसको हम फिर से हम रखेंगे यहां पर तो यह आपका two two pi r plus two into length plus breath equal to one hundred thirty two one hundred thirty two अब यहां पर two pi r एनी two pi का value fraction में twenty two upon seven होता है और into r और plus two length यहां पर निकला हुआ है 14 और ब्रीथ है eight equal to one hundred thirty two अब यहां पर multiply कर देंगे 44 upon seven into r plus यह twenty two two से multiply करेंगे 44 equal to one hundred thirty two 44 को 44 को one hundred thirty equal के right side में हम ले जाएंगे तो यह minus 44 हो जाएगा यहां पर solve करते हैं तो यह हो जाएगा आपका इधर बचेगा 40 44 upon seven into r equal to one hundred thirty two minus forty four यह अपका 44 upon seven into r equal to eight eight अब इसको equal के right side में ले जाएंगे into से related है divide में convert हो जाएगा तो r equal to 88 और divide में जब convert होगा तो divide को into में convert करेंगे तो यह रेसी प्रोकल हो जाएगा into seven upon forty four forty four two जाब 14 centimeter यह radius हो गया और radius अनि त्रिज्जा जिसको हम बोलते हैं अब यहां पर कह रहा है what is the area of circle circle का circle का area हमको निकालना है तो area of circle formula क्या होता है area of a circle area of the circle circle का area pi r square होता है pi r square तो यहां पर पाई पाई का value 22 upon 7 r r 14 निकला हुआ है 14 into 14 two times seven two जा twenty two जा four into 14 multiply करेंगे तो 44 into 14 यह हो गया आपका six hundred sixteen centimeter square यही आंसर हो गया तो इस तरह से इस टाइब के question को हम solve करते हैं formula आपको पता होना चाहिए यदि आपको formula नहीं पता है तो आप question को solve नहीं कर सकते है और question के concept को समझना बहुत जरूरी होता है यदि आप question के concept को समझ गए और इस टाइब के question में आपको formula यदि learn है तो आप बहुत एजली और जो लिमिट टाइम होता है उसके अंदर आप question को solve कर सकते हैं क्योंकि competitive examination में आपको practice करने की आवशकता है ज्यादा से ज्यादा practice, ज्यादा से कोई भी subject हो, English हो, mathematics हो, reasoning हो आप ज्यादा से ज्यादा practice करें, तो निश्चित रूप से आप सफल होंगे उस स्थिती में आपको इस तरह से लिखने की आवशकता नहीं पड़ती है सीधे सीधे addition, subtraction, multiplication, division आप direct कर सकते हैं और बहुत कमी समय में आप question solve कर लेते हैं तो यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आ रहो तो आप इसे लाइक और शेयर करें और आप हमारे Facebook जो मा के नाम से है MAA, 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 सुसील जैसवाल, सुसील जैसवाल इसको भी आप follow कर सकते हैं और हमारे YouTube चैनल Sky High Study को आप follow करें और उसे subscribe करें और subscribe करने के बाद बेल आइकन को अवश्य क्लिक करें ताकि जितने भी वीडियो जैसे हमारे निकलें उसका notification आपको मिलता रहे इसका आप बहुत धन्यवाद